EPS 95 pension धारकों के लिए एक बार फिर से ताज़ा खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी EPS 95 pension लाभार्थी हैं तो कृपया इस वीडियो को आप ज़रूर वॉच करेगा। देखिए, सभी पेंशन लाभार्थी पेंशन बढ़ोतरी को लेकर मांग कर रहे थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट द्वारा पेंशन धारकों के लिए ज़बरदस्त आदेश जारी किए गए हैं, जिसके अंतर्गत 3 मई 2023 तक अगर EPS 95 pension लाभार्थी यह कार्य कर लेते हैं जो हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो आपकी पेंशन में ज़बरदस्त बढ़ोतरी हो जाएगी और आपको बढ़कर पेंशन मिल पाएगी। हालांकि काफ़ी कर्मचारियों के मन में कई बड़े सवाल भी उठ रहे हैं, तो उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और अंत तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। देखिए, EPS 95 pension धारकों के लिए कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने संगठन ने अधिक पेंशन पाने का ज़बरदस्त मौका दिया है। epfo ने अपने एलिजिबल सब्सक्राइबर्स को अधिक पेंशन देने के लिए ऑप्शन चुनने का मौका दिया है, जिसके अंतर्गत कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ज़्यादा पेंशन पाने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने की अंतिम तिथि में बढ़ोतरी की गई है। साथ ही पेंशन बढ़ोतरी को लेकर काफ़ी कर्मचारियों के मन में कई बड़े सवाल उठ रहे हैं, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि विकल्प चुनना सही होगा या फिर गलत होगा। सभी व्यक्ति अपने मन में यह सवाल कर रहे हैं। हालांकि कई बड़े जो सवाल है वे सामने भी आए हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया है कि काफ़ी कर्मचारी इससे खुश हैं और कुछ कर्मचारी ऐसे भी हैं जो नई पेंशन यानी कि पेंशन में बढ़ोतरी को लेकर जो विकल्प दिया गया है उससे वह नाखुश हैं। तो ध्यान दीजिएगा, देखिए अगस्त 2004 में epfo ने ईपीएस के नियमों में एक बार फिर से बदलाव किया है, ठीक है। वहीं जिसके बाद पेंशन योग्य आय की सीमा को छः हज़ार पाँच सौ रुपये से प्रति माह बढ़ाकर पंद्रह हज़ार रुपये कर दिया गया था। इसके साथ ही कर्मचारियों को यह विकल्प दिया गया कि वो अपनी वास्तविक बेसिक सैलरी के हिसाब से ईपीएस में योगदान कर सकते हैं।
यानी कि जो आपकी बेसिक सैलरी है उसके अनुसार ईपीएस में योगदान कर सकते हैं और इसके साथ ही यानी कि इसके लिए उन्हें अपने संस्थान में आवेदन करना होगा, जिस तरह भी वह कार्य कर रहे हैं, यानी कि जिस भी कंपनी में वह कार्य कर रहे हैं वहाँ पर उन्हें आवेदन करना होगा। वहीं अगर कोई कर्मचारी इसके लिए आवेदन नहीं करता है तो उसकी बेसिक सैलरी में ईपीएस में योगदान पंद्रह हज़ार रुपये की अधिकतम सीमा के हिसाब से ही किया जाएगा। वहीं कोर्ट के आदेश का पालन करते हुए ईपीएफओ ने ज़्यादा पेंशन के लिए आवेदन की तारीख चार महीने के लिए बढ़ा दी थी। यह चार महीने की अवधि तीन मार्च 2023 को समाप्त हो रही थी, लेकिन हाल ही में एक बार फिर ईपीएफओ ने ज़्यादा पेंशन पाने की स्कीम में आवेदन की तारीख को बढ़ा दिया है, जिसके अंतर्गत कर्मचारी पेंशन योजना यानी कि eps 95 के अंतर्गत जो विकल्प है वह तीन मई तक ज़्यादा पेंशन का विकल्प के जो है विकल्प चुन सकते हैं, यानी कि आवेदन कर सकते हैं और उन्हें अधिक पेंशन मिल पाएगी। अब दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि आपको पेंशन अधिक किस प्रकार से दी जाएगी वह आप यहाँ पर जानिएगा। देखिए, अभी पंद्रह हज़ार रुपये की सीमा तक आपके वेतन का आठ पॉइंट तैंतीस प्रतिशत के बराबर एम्प्लॉयर पेंशन फंड में डालता है। बाकी तीन पॉइंट छः सात प्रतिशत उसका योगदान पीएफ में होता है। यदि आपने ज़्यादा पेंशन के लिए आवेदन किया तो पीएफ में एम्प्लॉयर के योगदान का आधा हिस्सा पेंशन फंड में जाएगा, यानी कि पीएफ में एम्प्लॉयर का योगदान घटकर आठ पॉइंट सॉरी एक पॉइंट आठ तीन पाँच प्रतिशत ही रह जाएगा। अब यह आप पर निर्भर करता है कि आपको विकल्प चुनना है या फिर नहीं। यह बात दोस्तों पक्की है कि अगर आप विकल्प चुनते हैं तो आपको अधिक पेंशन मिल पाएगी। और साथ ही आपको बता दें कि जो अधिक पेंशन आपको दी जाएगी वह कोई कंपनी या फिर सरकार अपनी तरफ से नहीं देगी, वह आपके पैसे से ही आपकी पेंशन को बढ़ाया जा रहा है और आपकी जो भी आपने जो भी इन्वेस्टमेंट किया है ठीक है दोस्तों, जो भी आपने योगदान किया है उसी के हिसाब से और उसी में से आपकी पेंशन बढ़ाई जाएगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवाल का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।